इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद।
एक हमला और और चीन और पाकिस्तान की जो ये हिमालय से ऊंची दोस्ती है वो बर्फ की तरह पिघल जाएगी। पाकिस्तान में चाइनीज नागरिक को अगर फिर टारगेट बनाया गया तो चीन और पाकिस्तान के ये रिलेशंस खटाई में पड़ जाएंगे और अभी से इसके सिग्नल दिखाई देने लगे हैं। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, चीन और पाकिस्तान के बीच बढ़ती दूरियां जो हैं अब वो साफ नजर आने लगी हैं। सीपेक चीन के गले में हड्डी की तरह फंस गया है। सीपेक उससे ना निगलते बन रहा है और ना ही उगलते बन रहा है। सबसे बड़ा जो कंसर्न है ना वो है सिक्योरिटी का। पाकिस्तान में चाइनीज सिटीजन्स को लगातार टारगेट किया जा रहा है। हर बार चीन नाराजगी तो जताता है लेकिन प्रोजेक्ट नहीं रोकता है। लेकिन अब पानी जो है वो सिर से ऊपर जाने लगा है और चीन से संकेत मिलने लगे हैं कि इस बार पाकिस्तान को माफ नहीं किया जाएगा।
यह खबर पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी है। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की रिपोर्ट बता रही है कि चीन पाकिस्तान से तंग आने लगा है और इसकी सबसे बड़ी वजह है पाकिस्तान में चीनी नागरिकों पर हो रहे आतंकी हमले। झू यांगबियाओ चीन के लांगजू यूनिवर्सिटी के the school of politics and international relations में प्रोफेसर हैं। झू ने पाकिस्तान में चीन के इन्वेस्टमेंट को क्रिटिकल बॉटलनेक सिचुएशन बनने की चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में खासतौर पर बलूचिस्तान में सुरक्षा के हालात बहुत ही चिंताजनक हैं, जो चीन के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। उन्होंने कहा है, जब से अमेरिका अफगानिस्तान से लौटा है और तालिबान का शासन शुरू हुआ है, पाकिस्तान में सुरक्षा के हालात बहुत खराब हुए हैं और ये बिल्कुल स्पष्ट है। हालांकि हमले सीधे तौर पर चीनी निवेश को प्रभावित कर सकते हैं, लेकिन कुल निवेश पर अभी गंभीर असर नहीं पड़ेगा। हालांकि अगर बलूचिस्तान में सुरक्षा स्थिति लगातार बिगड़ती रही तो इसका निश्चित रूप से चीनी निवेश पर ज्यादा असर पड़ेगा और किसी भी समय इसमें बुनियादी बदलाव हो सकता है।
ये बात बिल्कुल सही है। अब तक पाकिस्तान में सीपेक के प्रोजेक्ट में काम करने वाले कई चीनी नागरिकों को टारगेट किया जा चुका है। कईयों को तो मतलब पाकिस्तान में जान तक जा चुकी है, लेकिन चीन ने अब तक सीपेक के किसी प्रोजेक्ट को ना तो रोकने की कोशिश की और ना ही पाकिस्तान से याराना खत्म करने की बात कही।
तो चीन के प्रोफेसर झू पाकिस्तान और चीन के रिलेशंस में किस फंडामेंटल चेंज की बात कर रहे हैं?
मार्च में पाकिस्तान के बीशम में चाइनीज कॉन्वॉय पर बड़ा हमला हुआ था। इसमें चीन के पांच लोगों की जान चली गई थी। चीन तब भी बहुत नाराज हुआ था। उसने हमले की जांच के लिए अपने ऑफिसर्स पाकिस्तान भेजे थे। इसके बाद जून में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भागे भागे चीन पहुंचे थे और वहां चीन के प्रेसिडेंट जिनपिंग ने चीन के लोगों और चीन के प्रोजेक्ट्स की सिक्योरिटी को लेकर पाकिस्तान को फटकार भी लगाई थी। शहबाज शरीफ ने तब यह वादा किया था कि पाकिस्तान में इन्वेस्टर्स को पूरी सिक्योरिटी दी जाएगी। शहबाज तो चीन में सिक्योरिटी का ढोल पीट कर चले आए, लेकिन पाकिस्तान में क्या हुआ? पाकिस्तान में हुआ यह कि चीन से आए वर्कर्स को फिर से टारगेट किया गया। कराची एयरपोर्ट के पास एक ब्लास्ट में चीन से आए दो लोगों की जान चली गई। इसके बाद भी चीन ने हमले की जांच करने और सिक्योरिटी में सहयोग करने जैसी बात की, लेकिन सीपेक के प्रोजेक्ट्स पर काम बंद करने या फंड्स को रोके जाने जैसी कोई बात नहीं हुई। तो सवाल उठता है कि चीन कब तक पाकिस्तान में अपने लोगों की, अपने नागरिकों की बलि चढ़ाता रहेगा?
असल में बात यह है कि पाकिस्तान जानता है कि चीन सीपेक को लेकर बुरी तरह फंसा हुआ है। पाकिस्तान को पता है कि चीन इस प्रोजेक्ट को छोड़ नहीं सकता। इतने हमलों के बाद भी चीन ने सीपेक से तौबा नहीं की है, क्योंकि उसके अपने अपने जाती मफाद है वहां पर। तो एक तरह से वो सीपेक के नाम पर चीन को इसीलिए ब्लैकमेल कर रहा है।
चीन ने सीपेक में बासठ बिलियन अमेरिकी डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है। बेसिकली सीपेक ग्वादर पोर्ट और फिर ग्वादर से चीन तक रेल और रोड लिंक बनाने का प्रोजेक्ट है। चीन सीपेक के जरिए अपने मलक्का डायलेमा को काउंटर करना चाहता है। चूंकि इसके लिए उसे पाकिस्तान का इस्तेमाल करना था, इसलिए उसने सीपेक में पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स भी जोड़ दिए। Dams, power plants, metro projects, road समेत दूसरे कई काम पाकिस्तान में सीपेक के तहत किए जा रहे हैं।
Balochistan and especially the port of Gwadar is of strategic value to them. They are very, very uh, sensitive about the situation in Balochistan uh, because the port of Gwadar gives them an opening to the Indian Ocean, to the Arabian Sea and the Indian Ocean. And in case of any blockade at the Strait of Malacca, mm-hmm. uh, we know the trouble in the South China Sea, so their energy imports, especially the oil, can reach through this uh, CPEC, this uh, Indian Ocean, and through the corridor, it can reach them. And it is 10,000 kilometers less of a journey than coming all the way through South China Sea.
जाहिर है पाकिस्तान इसी का फायदा उठा रहा है। वो जानता है कि भले ही पाकिस्तान में चीन के लोगों पर कितने ही हमले क्यों ना हो जाएं, चीन कहीं जाने वाला नहीं है। पाकिस्तानी इतने धूर्त हैं कि वो इसे चीन का पेशेंस बता रहे हैं।
बड़ा अहम सवाल है, लेकिन चाइना में एक, एक टर्म इस्तेमाल होती है चाइना के बारे में खासतौर पे कि the Chinese have what they call strategic patience, क्योंकि ये मुल्क नहीं है, एक सिविलाइजेशन है जिसकी पाँच हजार साल से पूरी तारीख चली आ रही है, जुबान के लिहाज से, सकाफत के लिहाज से, तहजीब के लिहाज से।
ये तो है।
तो स्ट्रेटेजिक पेशेंस चाइनीज का बड़ा है कि आफ्टर ऑल चाइनीज समझते हैं कि हम कहाँ हैं, हमारे क्या मुश्किलात हैं, वो भी मदद करना चाहते हैं, लेकिन हम वादे ज़रूर करते हैं, गारंटीज भी देते हैं, लेकिन वो काम पूरा नहीं करते।
लेकिन पाकिस्तान की ये धूर्तता कब तक चलेगी भाई? कब तक चीन सीपेक के अपने ही फंदे में फंसा रहेगा? या तो वो इससे निपटने का कोई रास्ता निकालेगा। देखिए, चीन को समझने वाले जानते हैं कि चीन किसी बात को इग्नोर कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इसके लिए कोई कदम नहीं उठाएगा, बस उसे इंतजार सही वक्त का रहता है।
पाकिस्तान में चीन के लोगों पर कई जानलेवा हमले हो चुके हैं। ग्वादर पोर्ट पर भी अटैक हो चुका है। बीशम और कराची हमले के बाद चीन ने पाकिस्तान पर इस बात का दबाव डालना शुरू कर दिया कि वो चीन की सिक्योरिटी फोर्सेस को पाकिस्तान में चीन के लोगों की सुरक्षा का जिम्मा संभालने दे। 16 अक्टूबर को चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री की प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह साफ तौर पर कहा गया था कि चीन आतंकवाद से लड़ने के लिए पाकिस्तान को हर तरह से सपोर्ट करने के लिए तैयार है। कराची हमले के बाद चीन ने अपनी सिक्योरिटी टास्क फोर्स भी पाकिस्तान भेज दी थी। ऐसा ही दावा शंघाई की फुदान यूनिवर्सिटी में centre for South Asian studies के डिप्टी डायरेक्टर और इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज के vice dean professor Lin Minwang कर रहे हैं। प्रोफेसर लिन मिनवांग का कहना है कि ऐसा मुमकिन है कि चीन पाकिस्तान में काउंटर टेररिज्म कैपेसिटी स्टैब्लिश कर ले। उनका कहना है कि हाल के वर्षों में पाकिस्तान में चीनी कर्मियों और चीनी परियोजनाओं पर आतंकवादी हमलों की संख्या में कोई कमी नहीं आई है। इससे साफ है कि पाकिस्तान में आतंकवाद का मुकाबला करने की क्षमता ही नहीं है। तो इसी वजह से चीन पाकिस्तान में अपना सिक्योरिटी सेटअप बना सकता है। हालांकि कई एक्सपर्ट्स ये भी मानते हैं कि पाकिस्तान कभी इसके लिए तैयार नहीं होगा, क्योंकि ये पाकिस्तानी आर्मी और उसकी एजेंसीज के लिए बदनामी का सबब बनेगी। अब्दुल बासित सिंगापुर के S Rajaratnam school of international studies के सीनियर फेलो हैं। उनका कहना है कि पाकिस्तान चीन को पाकिस्तानी सुरक्षा ढांचे के बाहर काम करने की अनुमति कभी नहीं देगा। चीन अपने सुरक्षा बलों का गठन कर रहा हो या प्राइवेट एजेंसी की सिक्योरिटी हो, वो अंदरूनी तौर पर ही हो सकते हैं। बाहरी सुरक्षा पाकिस्तानी सैनिकों के हाथों में ही होगी। बासित ने एक और आशंका जताई है कि अगर चीन अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात कर देगा तो वो भी पाकिस्तान में हमलों का शिकार बन जाएंगे। बात तो सही है, पाकिस्तान में रोजाना आतंकवादी हमले होते रहते हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा है, तो चीन की सिक्योरिटी फोर्सेस इन हमलों से बच जाएगी ऐसा संभव नहीं लगता।
ये बात मानना होगा कि चाइना जो है आज हमसे इसलिए नाराज़ है कि हम चाइनीज़ लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, और सच्ची कह रहा है वो, ठीक है। अब इसमें जो भी अवामिल हैं, अफगानिस्तान, ये वो, भारत, इंसर्जेंसी, बलोच, लेकिन the fact of the matter is कि ये हो रहा है पाकिस्तान में। और अगर हमारे बलोच के लीडरान जो हैं वो उनको कोई इंसर्जेंसी में चले जाते हैं, उसको भारत वो कर लेता है, तो हमारी ही गलती है ना कि वो क्यों कर सकता है भारत उनको, हमारे लोग यहाँ पे क्यों जा रहे हैं। हमको ये लॉ एंड ऑर्डर पाकिस्तान में परफेक्ट होना चाहिए। आप दुबई के अंदर जाते हैं, दूसरे ममालिक में जाते हैं, आप रात को चलते हैं, कोई मसला नहीं होता। यहाँ पे अगर आपका बच्चा स्कूल से एक घंटा देर से आए, आपकी जान निकल जाती है। सो आपको पाकिस्तान के अंदर law and order has to be enforced completely. अब देखें कराची में आजकल डिफेंस वगैरह के अंदर रोज़ एक नौजवान को मारा जा रहा है, मतलब ये कोई मजाक है?
लेकिन चीन इसे लेकर पाकिस्तान पर दबाव तो बना रहा है। मैंने कहा था ना कि चीन मौके की तलाश में रहता है और अभी उसे मौका मिला ब्रिक्स समिट के दौरान। ब्रिक्स को लेकर चीन ने पाकिस्तान की इंटरनेशनल बेइज्जती कर दी।
चीन ने करीब 246 मिलियन डॉलर झोंककर ग्वादर में शानदार इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया। इसी 14 अक्टूबर को जब चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग पाकिस्तान पहुंचे थे तो उम्मीद ये थी कि दोनों प्राइम मिनिस्टर ग्वादर जाएंगे और इस एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। लेकिन पाकिस्तान को पता था कि अगर ग्वादर में एयरपोर्ट के इनॉग्रेशन का प्रोग्राम किया गया तो वहां आतंकी हमला जरूर होगा। इसी वजह से इस्लामाबाद से ही वर्चुअली एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन कर दिया गया। चीन के लिए यह बात किसी बेइज्जती से कम नहीं थी। सिक्योरिटी को लेकर पाकिस्तान के तमाम दावों की असलियत सामने आ चुकी थी, तो चीन ने इसका बदला पाकिस्तान से कजान में ले लिया। कैसे, वो आपको समझाता हूं। पाकिस्तान लंबे समय से ब्रिक्स का मेंबर बनना चाह रहा है। उसे उम्मीद थी कि कजान में चीन उसके नाम का समर्थन करेगा। जाहिर है चीन की तरफ से पाकिस्तान को ऐसे इंडिकेशंस भी जरूर मिले होंगे। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि ब्रिक्स समिट में कई देश इस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बनाए गए। मलेशिया, इंडोनेशिया, वियतनाम और थाईलैंड ब्रिक्स के नए सदस्य बने हैं। कई देश पार्टनर कंट्रीज के तौर पर जोड़े गए हैं, लेकिन पाकिस्तान का नाम यहां कहीं भी नहीं लिया गया, चाहे वो चाइना के जरिए ही क्यों ना हो।
ब्रिक्स के अंदर पाकिस्तान को इवन डायलॉग पार्टनर भी एक्सेप्ट नहीं किया गया। कल रात को लेट ब्रिक्स पार्टनर कंट्रीज के नाम अनाउंस हुए, जिसमें Algeria, Belarus, Bolivia, Cuba, Indonesia, Kazakhstan, Malaysia, तुर्की, उज़्बेकिस्तान, वियतनाम, थाईलैंड वगैरह, नाइजीरिया वगैरह शामिल हुए। लेकिन पाकिस्तान का नाम भी नहीं आया। उसकी वजह क्या है? माय असेसमेंट, जो what I have gathered information so far और what I have understood so far, वो ये है कि जो चाइनीज़ हैं वो ये समझते रहे कि हम अपने ताल्लुकात इंडिया से बेहतर करें। This is not a time कि हम पाकिस्तान के लिए इंडिया से लड़ते रहें या ताल्लुकात ख़राब करते रहें। सो लेट्स रिजॉल्व, अपना बायलैटरल मसला हल करो इंडिया के साथ, एंड देखा जाएगा पाकिस्तान के लिए क्या होता है और क्या नहीं होता। मैं थोड़ा सा इसमें हैरान हुआ, पाकिस्तानी भी ज़ाहिर बात है कि why China, you know some people are saying China betrayed Pakistan, it's a China, it's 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 a betrayal. Some people are saying this. I don't buy this theory, but there are some Pakistani who have this approach कि यार ये क्या बात हुई, आप हमारे वैसे तो बड़े पार्टनर हैं, आपने हमें क्या किया है, आपने हमें you didn't pay attention to us.
कहा जा रहा है कि इसमें भारत का रोल है, भारत की वजह से पाकिस्तान का नाम नहीं लिया गया। तो एक बात बहुत यहाँ पर गंभीर है और बहुत समझने वाली बात है कि ब्रिक्स में बिना सभी मेंबर कंट्रीज की सहमति के किसी भी बाहरी देश को ना तो सदस्य बनाया जा सकता है और ना ही उसे पार्टनर कंट्री भी बनाया जा सकता है। तो भारत का प्रेशर हो सकता है, लेकिन यह भी साफ है कि चीन ने अपनी तरफ से पाकिस्तान के लिए कोई कोशिश नहीं की, किसी बयान में उसका नाम नहीं लिया। तो यह पाकिस्तान के लिए एक बड़ी तगड़ी बेइज्जती से कम नहीं है। असल में चीन अपने इस पैंतरे से पाकिस्तान पर प्रेशर बनाने की कोशिश में, चीन चाह रहा है कि भले वो सीपेक से पीछे ना हटे, लेकिन कम से कम पाकिस्तान में अपनी अपना जो सिक्योरिटी सेटअप है वो तो तैयार कर ले। अब पाकिस्तान में चीन की सिक्योरिटी की मौजूदगी पाकिस्तान की सोवरेनिटी पर सीधा सवाल होगा। इससे पाकिस्तान में सियासी बवाल भी आएगा, पाकिस्तान की आर्मी से बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, क्योंकि सीधे सीधे सबसे पहला जो नाकाबिल चीज साबित होगी वो पाकिस्तानी आर्मी होगी कि भाई इसकी वजह से ही ये चीनी को आना पड़ा। तो पाकिस्तान अभी बुरी तरह फंसा हुआ है। इसलिए पाकिस्तान में चीन के इन्वेस्टमेंट और चीन के लोगों पर आतंकी हमले होते हैं तो चीन और पाकिस्तान के रिश्तों में बड़े बदलाव अब देखने को मिल सकते हैं, जैसा ये मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं। अब पाकिस्तानियों को ये बात कितनी समझ में आई कि मुझे नहीं पता, बट भारतीय इस बात को जरूर समझ गए होंगे। भाई कमेंट करके बताइए कि क्या आप बात समझ गए कि नहीं समझे। और जिन दोस्तों ने Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपसे अनुरोध है। साथ में बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा, जिससे जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उसकी जानकारी, उसकी नोटिफिकेशन जो है वो फौरन आप तक पहुंच जाएगी। जल्दी मिलता हूं एक और नई वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।